नमस्कार स्वागत हैं आपका इंडिये नियूस 28 में आईए बात करते हैं उत्तरप्रदीश की कुछ खास ख़बरों की कानपूर 28 दिनों से लापता बच्चे का अभी तक नहीं मिला सुराग पनकी थाना क्षेत्र की घटना आपको बता दे पनकी थाना क्षेत्र निवासी वी 144 दूडा कॉलोनी रतनपूर थाना पनकी कानपूर नगर के रहने वाले अनीस एहमद का 11 वर्षिय बेटा सोहिल खान 1 विसंबर 2023 से लापता है तमाम तलाश करने के बाद भी आज तक कुछ पता नहीं चल सका है पीलित अनीस एहमद ने थाना पनकी पुलिस को तहरीर देकर रिपोर्ट दर्ज करने की मान की जिस पर पुलिस ने मुकदमा अपरात संख्या 492 धारा 363 आईपीसी में दर्ज किया परंतु रिपोर्ट दर्ज होने के बाद भी अभी तक कोई कारवाय नहीं हुई है पीलित अनीश्व उसकी पतनी लापता बच्चे की तलाश में दर्दर भटक रहे और अधिकारियों से न्याय की गुहार लगा रहे है कैमरा मेन बविता वर्मा के साथ यूपी स्टेट सी अब क्या लगता है आपको बच्चे कहां है आप कानपुर कमिशनर और उत्तर पर्देश की मुक्याय योगी अधितना जी से क्या मांग करना चाहते हैं हम उसे ही मांग करना चाहते हैं कि हमारे बेटों को किसी तरीके से लाने की पूसित करें